नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post Live. 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले विवादित बयानों का सिलसिला शुरू हो गया है। लगातार राजनीतिक दलों की ओर से रा, राजनेताओं की ओर से विवादित बयान आ, आ रहे हैं। ताज़ा मामला है priyanka gandhi पर विवादित बयान का। बिहार सरकार में मंत्री हैं, नीतीश कुमार की सरकार में पीएचडी मिनिस्टर हैं BJP कोटे से और कद्दावर नेता हैं BJP के विनोद नारायण झा। उन्होंने priyanka gandhi को लेकर विवादित बयान दे दिया है। उन्होंने कहा है कि सुंदरता की वजह से चुनाव नहीं जीत, जीते जाते और इस बयान पर राजनीति गर्मा गई है। आप जानते हैं priyanka gandhi को उत्तर प्रदेश की जिम्मेवारी दी गई है, पूर्वी उत्तर प्रदेश का महासचिव उन्हें बनाया गया है और इस पर बिहार सरकार के मंत्री विनोद नारायण झा ने एक विवादित बयान दे दिया है। इस बयान पर राजनीति इतनी गर्मा गई है कि अब हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा, जो जीतन राम मांझी की पार्टी है, बिहार के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता हैं दानिश रिजवान, उन्होंने पूछा है कि BJP को यह बताना चाहिए कि तब स्मृति ईरानी को किस वजह से मंत्री बनाया गया है और निशाना साधा है हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने इस बयान पर BJP पर। और यह भी कहा है कि BJP में क्या जितने पदों पर महिलाएं हैं उनको सुंदरता की वजह से ही वे उन्हें पद, पदों पर बिठाया गया है। सुनिए दानिश रिजवान क्या कह रहे हैं।
priyanka gandhi जी पर भारतीय जनता पार्टी के जो मंत्री हैं विनोद नारायण झा, उन्होंने जो बयान दिया है उससे एक बात तो बड़ी स्पष्ट हो गई है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी जो बात कहती है उसके कहनी और करनी में बड़ा अंतर है। और मैं विनोद नारायण जी से बड़े आदर के साथ पूछना चाहता हूं कि विनोद नारायण जी, अगर priyanka gandhi जी खूबसूरती की वजह से कांग्रेस में बड़े ओहदे पर पहुंची हैं तो आप स्पष्ट करिए कि स्मृति ईरानी जी में ऐसी कौन सी खूबी है जो भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव हारने के बावजूद उन्हें केंद्र में मंत्री बनाया। और क्या यह बात सही है कि भारतीय जनता पार्टी में जितनी महिलाएं हैं वो पार्टी में सिर्फ इसलिए है कि वो खूबसूरत हैं? ये श्री विनोद नारायण झा जी को बताना होगा, तभी जाकर किसी भी महिला के ऊपर में वो टिप्पणी करे, नहीं तो माफी मांगे।
तो आपने सुना कि विनोद नारायण झा के बयान पर हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता दानिश रिजवान निशाना साध रहे थे, तो राजनीति कुल मिलाकर गर्मा गई है विनोद नारायण झा के इस बयान के बाद और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने निशाना साधा है। बहुत हद तक उम्मीद है कि ये गर्माहट और बढ़ेगी और दूसरे दलों की तरफ से भी बयान आएंगे। आप इंतजार कीजिए, बयान आएंगे तो हम आपको दिखाएंगे। इस खबर, अगर इस ये खबर आपको अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए धन्यवाद।